नमस्ते बच्चों, कक्षा दस, विषय गणित और अपनी प्रश्नावली चल रही है सर्कल। सर्कल में अपने बारह पॉइंट चार के जो क्वेश्चन है, चार तक वो हल कर चुके हैं और पांचवा क्वेश्चन अपने हल करना है। तो पांचवा क्वेश्चन क्या दे रखा है, अपने को दे रखा है कि ए बी सी डी कोई चक्रीय चतुर्भुज है और ए डी और समांतर है बी सी। तो सबसे पहले अपने क्या करेंगे, डायग्राम बनाएँगे। तो डायग्राम बनाने के लिए ये अपने सबसे पहले सर्कल बनाया। सर्कल बनाने के बाद अपने इसमें ए बी सी डी क्या है, चक्रीय चतुर्भुज को बनाते हैं। तो ए बी सी डी इसके विकिरण मिला दिए मिला दिए। अब देखो इसने क्या कहा है, अपने को एक बात कही है कि ए डी समांतर है बी सी की, कि ए डी क्या है, समांतर है बी सी के, ये दोनों समांतर हैं और इनको ये एक तिर्यक रेखा काट रही है। तो ये एक तिर्यक रेखा जो काट रही है, फिर ये दोनों कोण क्या होंगे, बराबर होंगे, क्योंकि ये क्या है, एकांतर कोण है कि कोण ए सी बी बराबर होगा कोण A C B C A D के, सी ए डी के। तो दोनों को क्या मान सकते हैं, अपने एक्स मान सकते हैं। ये दोनों क्या होंगे, एक्स एक्स, ये भी एक्स होगा, ये भी एक्स होगा। और दूसरी बात अपने इसकी बात करें, इस एक ही चाप की, तो ये दोनों क्या है, एक ही चाप पर बने कोण है। फिर कि जो कोण है डी बी सी बराबर होगा कोण सी ए डी के, D B C, D B C कोण बराबर होगा इसके, क्योंकि ये क्या है, एक ही खंड में बने कोण है, एक ही खंड में बने कोण है। ये क्या है, एक ही वृत्तखंड में बने कोण है। इसी तरह ये सी ए डी और ये दोनों आगे बराबर, क्योंकि ये एकांतर कोण है। अब देखो कोण सी ए डी, कोण बी डी ए, कोण सी ए डी, कोण सी ए डी और कौन है, देखो कौन C A D, C A D, कौन बी डी ए, ये दोनों क्या होंगे, बराबर होंगे। ये दोनों यहां से ये वाला एक्स है तो ये वाला एक्स होगा। क्यों होगा, क्योंकि ये त्रिज्या है, यहां से लेकर ये भी त्रिज्या, ये भी त्रिज्या, ये दोनों क्या है, बराबर हो गए, तो इनके सम्मुख कोण बराबर होंगे, क्योंकि ये समद्विबाहु त्रिभुज हो गया। तो ये समीकरण नंबर को एक। फिर सी ए बी बराबर होगा कोण बी डी सी के, ये समीकरण नंबर दो। सी ए बी, ये वाला कोण सी ए बी और बी डी सी, ये एक ही वृत्तखंड में बने कोण है, एक ही वृत्तखंड में, मतलब बी सी चाप पर ही ये बन रहा है, उसी चाप पर ये बन रहा है, ये दोनों बराबर होंगे कि ये वाई है तो फिर ये भी कितना होगा, वाई होगा। ठीक है, ये दोनों क्या है? एक ही वर्तखंड में बने कोण है और ये वाले वो त्रिभुज से लिए हैं अपने त्रिभुज ओ ए डी सी, ठीक है? समझ में आ गया होगा आपको कि एक ही वर्तखंड में बने समान है और एक ही ये वाला तो त्रिभुज अपने हमेशा ही लेते आ रहे हैं अब तक जितने भी क्वेश्चन किए हैं। फिर क्या करो, इक्वेशन एक प्लस इक्वेशन क्या कर दो, दो कर दो। तो सी ए डी प्लस कोण सी ए बी बराबर कोण बी डी ए प्लस कोण बी डी सी। अब देखो C A D, C A D, C A B, तो ये पूरा कोण क्या बन गया, ए बन गया, पूरा कोण बन गया ना, कोण इसको लिख सकते हैं कोण बी ए डी बी। इसी तरह देखो B D A, B D A, B B D A और बी डी सी, ये पूरा कोण डी बन गया, ए डी सी लिख सकते हैं, कोण ए डी सी, चाहे कोण ए इक्वल टू कोण डी कर दो। तो अपने को प्रूव भी तो क्या करना था, यही करना था, और अपना जो प्रूव करना था वो क्या हो गया, प्रूव्ड हो गया, यही अपने को प्रूव करना था। इसके बाद देखो छठा क्वेश्चन, एक एबीसीडी क्या है, एक चक्रीय चतुर्भुज है। ए बी और डी सी को आगे बढ़ाते हैं तो ई पर मिलता है। तो पहले अपने क्या करो, सर्कल बना लिया, ए बी सी डी कोई चक्रीय चतुर्भुज बना लिया, यहाँ पे इसको नाम दे दिया, किसे भी दे दो, ए बी सी डी। फिर वो क्या कहता है, ए बी को और डी सी को आगे बढ़ाते हैं, दोनों कहाँ मिलती हैं, ई पर मिलती हैं, मिल गई। फिर अपने को प्रूव करना है कि त्रिभुज ई बी सी, ये वाला त्रिभुज और ई ये पूरा बड़ा त्रिभुज ये वाला, ये दोनों क्या है, समरूप हैं, ठीक है, प्रूव करना है। तो इसके लिए पहले क्या करते हैं, अपने को पता है कि ए बी सी डी क्या है, चक्रीय चतुर्भुज है। क्या है, चक्रीय चतुर्भुज है। चक्रीय चतुर्भुज है तो जो कोण ए होगा और ये वाला कोण B C, B C D, इन दोनों का योग कितना होगा, चक्रीय चतुर्भुज और सम्मुख कोणों का योग कितना होता है, वन एटी, वन एटी आ गया। कोण बी सी डी का, इनका योग कितना आ गया, 180। फिर देखो जो बहिष कोण होते हैं इसका चक्रीय चतुर्भुज में, वो अंतः सम्मुख कोण के बराबर होता है। प्रॉपर्टी है कि जो बहिष कोण है वो अंतः सम्मुख कोण के बराबर होता है, अंतः सम्मुख कोण के बराबर होता है। उसी प्रॉपर्टी से कोण ए सी का सम्मुख कोण है तो सी का बहिष कोण बी सी ई के बराबर होगा, कोण बी सी ई के बराबर होगा, समीकरण नंबर एक। इसी तरह फिर जो कोण डी होगा फिर वो इसके इक्वल आ जाएगा, इसके सम्मुख कोण के, कि जो कोण डी है वो सी बी ई के बराबर होगा, सी बी ई के बराबर होगा ना फिर, क्योंकि ये भी सम्मुख कोण की प्रॉपर्टी सेम प्रॉपर्टी से दोनों बराबर हो गए। अब देखो फिर ये अपने बात करें इसकी पूरे की, ये दो कोण तो बराबर हैं तो कोण ई और कोण ई, अपने त्रिभुज की बात करें, त्रिभुज एक तो त्रिभुज है ई बी सी और दूसरा त्रिभुज है ई डी ए, दोनों की बात करें ई बी सी और इस ई डी ए की, तो जो कोण है बी सी ई वो कोण ए के बराबर है और जो कोण है सी बी ई वो कोण डी के बराबर है। ये दोनों बहिष्कोण वाली प्रॉपर्टी से क्या है, बराबर है कि जो बहिष्कोण है वो अंतः सम्मुख कोण के बराबर होता है। इसका बहिष्कोण इसके सम्मुख कोण के, इसका बहिष्कोण इसके सम्मुख कोण के बराबर होगा। फिर बात करें कोण ई की, कोण ई की, तो ये कोण क्या है, उभयनिष्ठ है, उभयनिष्ठ है कि ई कोण इसमें भी है और ये ई कोण इसमें भी है। बाय एंगल एंगल प्रॉपर्टी से, बाय अपने बात करें एंगल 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 प्रॉपर्टी से, फिर ये त्रिभुज ई बी सी, त्रिभुज ई बी सी समरूप है त्रिभुज ई डी ए के, ई डी ए के, ठीक है। ये क्या हो गए, समरूप हो गए क्योंकि तीनों बराबर आ गए। आपको ये प्रॉपर्टी याद होगी तो इस क्वेश्चन को आप कर सकते हो। इसके बाद देखो क्वेश्चन नंबर सातवां क्या दे रखा है कि सिद्ध कीजिए कि एक चक्रीय चतुर्भुज के कोणों के समद्विभाजकों द्वारा बनाया गया चतुर्भुज भी चक्रीय चतुर्भुज है, समद्विभाजकों के द्वारा। सबसे पहले क्या बना लो, डायग्राम बना लो, ठीक है, चक्रीय चतुर्भुज बना लो, यहाँ पे बना लिया ए बी सी डी, कहीं भी आपने नाम दे सकते हो। फिर यहाँ से इनके कोनों के जो समद्विभाजक हैं इनके द्वारा बनाया गया, समद्विभाजकों द्वारा बनाया गया चतुर्भुज भी क्या होगा, चक्रीय चतुर्भुज होगा। तो चक्रीय चतुर्भुज किसको प्रूव करना है, इनके कोनों के समद्विभाजकों के द्वारा, जैसे इसको बनाया गया है पी क्यू आर एस, इसको करना है, ठीक है। अब इस कोण को आपने नंबर दे दिया जैसे एक, इसको नंबर दो, इसको नंबर दे दिया तीन और इसको नंबर दे दिया चार। तो देखो क्या करते हैं, सबसे पहले तो ये चक्रीय चतुर्भुज है, तो फिर पूरा कोण ए कोण सी दोनों का योग कितना होगा 180। कोण ए कोण सी का योग कितना होगा 180, दोनों का हाफ कर देंगे तो फिर हाफ करने पर ये 180 का भी हाफ हो जाएगा और कितना हो जाएगा 90 डिग्री, कितना हो जाएगा 90 डिग्री। इसी तरह तो फिर देखो हाफ कोण ए, हाफ कोण ए क्या है, कोण एक, हाफ कोण सी को क्या लिख सकते हैं, कोण तीन, तो इन दोनों का योग कितना हो गया 90, समीकरण नंबर एक। सिमिलरली अपने करेंगे तो कोण दो और कोण चार का योग भी कितना आएगा 90, समीकरण नंबर दो। तो वाई इक्वेशन क्या कर दो, फर्स्ट प्लस सेकंड कर दें तो वन कोण दो कोण तीन कोण चार और इनको जोड़ोगे नब्बे प्लस नब्बे कितना हो गया एक सौ अस्सी, समीकरण नंबर तीन। यहाँ तक ये अपना हल हो गया। इसके बाद देखो आगे क्या करना है, यहाँ तक आ गया। इसके बाद अपने त्रिभुज को लेते हैं, इस त्रिभुज को ले लो पूरे को, त्रिभुज डी क्यू सी की बात करें तो सभी कोणों का योग कितना होता है? एक सौ अस्सी। एक कोण है कोण तीन, फिर कोण है कोण चार। तो क्यू को क्या लिख सकते हो? कोण डी क्यू सी तीनों का योग कितना होगा? एक सौ अस्सी, समीकरण नंबर चार। फिर अपने इसकी बात करें, त्रिभुज ए बी पी की तो कोण एक, कोण दो और इसका कोण एक प्लस कोण दो प्लस कोण ए पी बी का मान कितना होगा? एक सौ अस्सी, समीकरण नंबर पांच होगी। अब क्या करो, इक्वेशन चार प्लस इक्वेशन पांच, तो कोण इधर वाले ये चारों कोण आ जाएंगे ना, कोण एक, कोण दो, कोण तीन, कोण चार प्लस डी क्यू सी कोण ए पी बी और 180 प्लस 180 कितना होगा? 360। कितना होगा? 360। ठीक है, ये सारी चीजों को उधर ले जाओ, ये दोनों इधर पड़े हैं। तो कोण डी क्यू सी, कोण ए पी बी इधर है 360 और माइनस सारे कोण, कोण एक, कोण दो, कोण तीन, कोण चार, और इन सभी की वैल्यू कहां से रख सकते हैं? समीकरण नंबर तीन से, इक्वेशन तीन से। क्या हो जाएगा? 360 महीने से 180 गए तो पीछे क्या बच गया? 180। कि डी क्यू सी का जो मान है ए पी बी, मतलब ये सम्मुख कोणों का योग कितना आ गया कि ए पी बी और डी क्यू सी दोनों सम्मुख कोण है, सम्मुख कोणों का योग कितना आ गया? 180। तो यही अपने को प्रूव करना था फिर कि पी क्यू आर एस के सम्मुख कोणों का योग 180 है, तो इसीलिए पी क्यू आर एस क्या है? एक चक्रीय चतुर्भुज है। कि सम्मुख कोणों का योग 180 होता है तो फिर वो क्या होता है? चक्रीय चतुर्भुज होता है। यही अपने को प्रूव करना था। तो आपकी ये बारहवीं प्रश्नावली सर्कल वाली पूरी हुई। धन्यवाद।